Hey guys, welcome to Knowledge Treasure Hunters. जैसे कि आप सबको पता है कि हमने एक सीरीज़ स्टार्ट की थी। यस, सीरीज़ थी हमारी environment की, जिसमें हम Shankar IAS को कवर कर रहे थे। गाइस, हमने चैप्टर 2 और फर्स्ट दो चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए हैं और आज बारी है चैप्टर नंबर 3 की, जिसमें हम पढ़ेंगे TERRESTRIAL ECOSYSTEMS के बारे में। सो, पढ़ते हैं अपना चैप्टर नंबर 3, TERRESTRIAL ECOSYSTEMS. जैसे कि पता चल रहा है, TERRESTRIAL ECOSYSTEM नाम से ही पता चल रहा है कि ऐसा इकोसिस्टम जिसमें क्या हो, लैंड इन्वॉल्व हो, राइट। तो इकोसिस्टम क्या होता है, पहले तो क्वेश्चन यही उठता है कि इकोसिस्टम क्या है। तो गाइज, अगर आपने इकोसिस्टम के बारे में कुछ पता नहीं है आपको, आपने नहीं पढ़ा है इकोसिस्टम के बारे में, तो आपको क्या करना है, इसी चैनल पर प्लेलिस्ट है आपकी environment की, जिसको आपको जाना है, उसको विजिट करना है। उसमें आपको सारी वीडियोस अवेलेबल हैं, उसमें जाकर आपको इकोसिस्टम को पढ़ना है। चैप्टर नंबर 1 में हमने ब्रीफली इसको डिस्कस किया है। फिलहाल तो इकोसिस्टम नहीं पढ़ेंगे, फिलहाल हम देखेंगे TERRESTRIAL ECOSYSTEM. तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ उसको आप जाकर देख लें। TERRESTRIAL ECOSYSTEM क्या है? The inter relations between organisms and environment on the land constitute terrestrial ecosystem. ठीक है, TERRESTRIAL ECOLOGY में क्या आ रहा है, जो रिलेशनशिप है, किसके बीच में रिश्तेदारी दिखानी है हमें इसमें, ऑर्गेनिज्म और environment की लैंड पर। मेन चीज़ क्या है, लैंड। ठीक है, लैंड पर कोई ऑर्गेनिज्म environment के साथ में कैसे डील करता है, कैसे उसके रिसोर्सेज को यूज़ कर रहा है, कैसे वो उस पर डिपेंडेंट है, कैसे न्यूट्रिएंट्स उसमें रिसाइकिल हो रहे हैं, कैसे उसकी एनर्जी उसको मिल रही है, ये सारा काम जो हो रहा है किस पर, लैंड पर, तब हम उसको, उसको बोलते हैं terrestrial ecology. Due to variation in the topographic features of valleys, mountains and slopes, certain differences occurs. अब क्या सारे जो TERRESTRIAL ECOSYSTEM है वो एक से होंगे? The answer is no. सारे TERRESTRIAL ECOSYSTEM एक से नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि हमारी जो लैंड है वो हमेशा एक सी नहीं है। कहीं पर हम देखते हैं कि वैलीज हैं, कहीं पर माउंटेन है, तो कहीं पर डेजर्ट है। जब चीज़ें अलग-अलग हैं, जब डेजर्ट अलग है, माउंटेन अलग है, वैलीज अलग है, प्लेन एरिया अलग है, तो वहाँ की लाइफ भी तो अलग होगी ना। तो इसीलिए क्या होता है कि TERRESTRIAL ECOSYSTEM हमारे एक जैसे नहीं होते हैं। हर तरीके का जो आपकी जिस तरीके की लैंड फॉर्म होगी उसी तरीके की वहाँ पर लाइफ स्टाइल भी होगी। These differences are reflected in both the material and biotic diversity. अब ये जो डिफरेंस हमारे लैंड में है तो उसका डिफरेंस हमें दिखता है मटेरियल और बायोटिक डाइवर्सिटीज़ में भी दिखता है। Altitudinal and latitudinal variations cause shifts and differences in the climatic pattern. क्या ये बताने की ज़रूरत है? नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि ये तो हमने ज्योग्राफी में अच्छे से पढ़ा है कि कैसे हमारा जो लैटिट्यूड है, लैटिट्यूड से क्लाइमेट अफेक्ट होता है। जैसे जैसे हम क्या करते हैं, लैटिट्यूड हमारे बदलते जाते हैं। जैसे कि हमने देखा इक्वेटर के पास में जो आपके लैटिट्यूड्स हैं, ठीक है, तो इक्वेटर के पास में बहुत गर्मी होगी, सन हमारा पूरा सिर पर ही होता है, ठीक है, तो वहाँ पर गर्मी बहुत होगी, तो वहाँ का क्लाइमेट कैसा होगा, एकदम से हॉट होगा, ठीक है। वहीं पर अगर हम पोलर एरिया की बात करते हैं तो वहाँ पर क्या सन की रेज पहुँचती ही नहीं है, तो वहाँ पर कैसा होगा, बर्फ़ जमा रहेगा, बहुत ठंडा होगा, राइट। तो ये क्या हुआ, हमारे लैटिट्यूड के चेंज की वजह से क्लाइमेट भी हमारा चेंज हुआ है। ऐसे ही एल्टीट्यूड की बात कर ले, अगर हम प्लेन एरिया में रह रहे हैं तो वहाँ पर अलग होगा, अगर कहीं पहाड़ों पर रहेंगे तो वहाँ का क्लाइमेट अलग होगा। जब क्लाइमेट चेंज होगा तो वहाँ की लाइफ स्टाइल भी चेंज होगी, ठीक है। Due to varied climate the plant and animal life existing in different terrestrial areas vary, which result in differentiation of ecosystems as segments within the large biosphere. अब क्या बोला गया है कि इतने ज़्यादा जो क्लाइमेट है अलग-अलग तरीके का उसमें हमें फीचर्स देखने को मिल रहे हैं, अलग-अलग जगह पे अलग-अलग क्लाइमेट मिल रहा है। तो जब उसमें चेंजेस हैं तो ऑब्वियसली जो वहाँ की प्लांट लाइफ है, एनिमल लाइफ है, उसमें भी काफ़ी ज़्यादा चेंजेस होंगे। उनका जो लाइफ, उस उनका जो सर्वाइव करने का पैटर्न है, उनका जो लाइफ को जीने का पैटर्न है, वो ऑब्वियस सी बात है जब क्लाइमेट चेंज है, वहाँ की सारा सब कुछ सिस्टम ही पूरा चेंज है, पूरा वहाँ की लैंडफॉर्म चेंज है, तो वहाँ का उनका जो स्टाइल है वो भी चेंज होगा। और इस चेंज की वजह से ही क्या हो रहा है, एक बड़े से बायोस्फीयर में अलग-अलग सेगमेंट हमें मिलते हैं अलग-अलग क्लाइमेट और वहाँ के एरिया के हिसाब से। The most important limiting factors of the terrestrial ecosystem are moisture and temperature. अब क्या चीज़ सबसे बड़ा कौन सा फैक्टर है जिसकी जो डिसाइड करता है कि किसी एरिया में TERRESTRIAL ECOSYSTEM कैसा होगा? दो फीचर्स हैं, क्या एक मॉइस्चर, दूसरा टेम्परेचर, कि वहाँ का टेम्परेचर कैसा है, वहाँ का मॉइस्चर कैसा है। यही वो फैक्टर्स हैं जो कि आपके डिसाइड करेंगे कि उस एरिया का जो आपका इकोसिस्टम है वो कैसा होगा। अब देखते हैं अपना पहले तरीके का इकोसिस्टम। इसमें हमने क्या करा है, हम पहले तो पहली बात तो ये है कि हम TERRESTRIAL ECOSYSTEM पढ़ रहे हैं, उसमें भी कई तरीके के इकोसिस्टम होंगे, जैसे कि हमने अभी देखा कि क्लाइमेट की चेंज की वजह से, आपके लैटिट्यूड की चेंज की वजह से, ठीक है, वहाँ की लाइफ स्टाइल चेंज होगी, तो अलग-अलग इकोसिस्टम्स हमारे बनेंगे। तो इसमें पहला आपका इकोसिस्टम रहता है TUNDRA का। Tundra means a barren land since they are found where environmental conditions are very severe. Tundra क्या होता है? TUNDRA का मतलब होता है बैरन लैंड, मतलब क्या है कि बंजर ज़मीन है। बंजर ज़मीन क्यों है? क्योंकि वो ऐसी कंडीशन में हमें मिलता है, ऐसी इन्वायरमेंटल कंडीशन होती है वहाँ पर जो कि बहुत ज़्यादा सीवियर होती हैं। मतलब क्या इतनी ज़्यादा ठंड होती है वहाँ पर कि हम वहाँ पर सर्वाइव भी नहीं कर सकते।
इसीलिए क्या बोलते हैं हम उसको बैरन लैंड, क्योंकि इतनी ज़्यादा ठंड होती है, इतना बर्फ़ ही है वहाँ पर, मिट्टी की जगह बर्फ़ मिल रहा है, तो क्या होगा कि वहाँ पर कोई भी प्लांट, कोई भी आपका वेजिटेशन ग्रो ही नहीं कर पाएगा, इसीलिए वो लैंड कैसी हो जाती है, बैरन लैंड हो जाती है। There are two types of tundra. अब जो TUNDRA की बात की है तो TUNDRA कितने तरीके के हैं? दो तरीके के TUNDRA होते हैं। एक होता है आर्कटिक TUNDRA, दूसरा होता है अल्पाइन TUNDRA. अब बात यह है कि TUNDRA तो TUNDRA होता है, लेकिन ये दो तरीके क्यों हैं, आर्कटिक कैसा है, अल्पाइन कैसा है, तो इसको हम अभी समझेंगे। डिस्ट्रीब्यूशन पहले देखते हैं कि आखिर ये TUNDRA मिलता कहाँ है। आर्कटिक TUNDRA कहाँ मिलता है? तो आर्कटिक TUNDRA मिलता है कहाँ? Arctic tundra extends as a continuous belt below the polar ice cap and above the tree line in the northern hemisphere. अब अगर आपने यहाँ पर थोड़ी सी ज्योग्राफी अपनी लगाई तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। अगर आपने ज्योग्राफी पढ़ रखी है तो फिर इसको समझाने की भी जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी समझ लो। क्या बोला गया है कि आर्कटिक TUNDRA जो है वो एक कंटिन्यूस बेल्ट है जो कि हमें कहाँ मिलती है, पोलर रीजन जो है हमारा नदर्न हेमिस्फीयर में, उसकी आइस कैप से नीचे और जो ट्री लाइन है उससे ऊपर, इस एरिया में हमें मिलता है TUNDRA. ट्री लाइन क्या होती है कि जहाँ से आपको पेड़ जो हैं वो उगते हुए नजर आएंगे, मतलब जहाँ पर पेड़ मिल रहे हैं उस एरिया से और ऊपर, ठीक है। और पोलर आइस कैप, जो आइस कैप है, आइस कैप मीन्स क्या कि वहाँ पर तो कुछ भी नहीं होने वाला है, सिर्फ आइस आइस है, तो उससे थोड़ा नीचे जो बीच का एरिया मिलता है वो वहाँ पर हमें मिलता है क्या, TUNDRA. कौन सा? आर्कटिक TUNDRA, ठीक है। कहाँ मिल रहा है? नदर्न हेमिस्फीयर में मिल रहा है। अब ये अगर हम कंट्रीज का नाम लेकर कहें तो ये कहाँ मिलेगा? तो ये नदर्न एरिया में मिलेगा, कनाडा के, अलास्का के, यूरोपियन के, यूरोपियन रशिया के, साइबेरिया के और आर्कटिक ओशन के कुछ आइलैंड्स पे, ठीक है। साउथ पोल में मिलता है क्या? तो हाँ मिलता है, लेकिन बहुत छोटा सा मात्रा में मिलता है, क्योंकि ज़्यादातर जो हमारा साउथ है, ठीक है, साउथ हेमिस्फीयर है, वो ओशन से कवर्ड है, ठीक, इसीलिए कुछ ही एरिया में मिलता है। उसके बाद बात करते हैं अल्पाइन TUNDRA की। तो अल्पाइन TUNDRA हमें मिलता है ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पर, ठीक है। Alpine tundra occurs at high mountains above the with respect to Arctic mountains are found at all latitudes. Therefore, alpine tundra shows day and night temperature variations. Alpine tundra है वो ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पर मिलते हैं, ठीक है। आर्कटिक माउंटेन्स जो हैं उन उनके अगर रेस्पेक्ट में बात करें तो माउंटेन्स क्योंकि हर लैटिट्यूड में मिलते हैं। अगर हम आर्कटिक की बात करें तो आर्कटिक तो हमें मिल रहा है कहाँ पर, पोलर एरियाज में, कनाडा कनाडा में मिल रहा है, ठीक है। लेकिन जो अल्पाइन है, अल्पाइन आपको हर लैटिट्यूड में मिल जाएगा, चाहे वो इक्वेटर आप बात करें तो आपके इक्वेटर के पास में भी अल्पाइन मिल सकता है और मिल सकता है वो पोलर रीजन पे भी। तो अल्पाइन क्या है, हर लैटिट्यूड पे मिल सकता है। शर्त क्या है कि पहाड़ जो है वो बहुत ऊंचे होने चाहिए, इसीलिए यहाँ पर क्या होता है, डे और नाइट टेम्परेचर का वेरिएशन भी रहता है। अल्पाइन में क्या होता है, कि जो है दिन का टेम्परेचर अलग होगा और रात का टेम्परेचर अलग होगा, क्योंकि यहाँ पर क्या है, अलग अलग लैटिट्यूड्स में मिल रहा है, हाई माउंटेन से मिल रहा है, यहाँ पर सन आएगा भी सन जाएगा भी, तो फिर टेम्परेचर अलग अलग हो जाएगा। लेकिन बात करें आर्कटिक की, वो मिलता है पोलर एरिया में, वहाँ पर सन आता ही नहीं है तो टेम्परेचर वेरिएशन भी नहीं मिलता है। अब यहाँ पर बात करें जो मेन, वो ये है, मेन मुद्दा आकर यहाँ पर रुकता है कि भाई TUNDRA में क्या-क्या मिलता है, कौन-कौन से हमें प्लांट्स ट्रीज मिलेंगे, कौन-कौन से हमें जानवर मिलेंगे, क्या मिलेंगे भी या नहीं मिलेंगे, चलो देखते हैं। तो पहली बात फ्लोरा एंड फौना देखते हैं। फ्लोरा में बात करें, मतलब फ्लोरा मीन्स क्या होता है, आपके जो प्लांट है, ठीक है, ट्री है, वो फ्लोरा में आते हैं। फौना में एनिमल लाइफ आती है। सबसे पहले देखते हैं फ्लोरा। फ्लोरा में क्या-क्या मिलता है। Typical vegetation of Arctic tundra. Arctic tundra में क्या मिलेगा? Cotton grass, sedges, dwarf heath, willows, birches, lichens, ये मिलेंगे हमें यहाँ पर। लेकिन एनिमल्स कौन से मिलते हैं, फौना कौन से मिलते हैं, तो मिलते हैं रेनडियर, मस्क ऑस, ऑक्स, ठीक है, Arctic hare, caribous, lemmings, squirrel. Most of them have long life. अब जो यहाँ पर जो भी आपके एनिमल्स मिल रहे हैं, जो भी वेजिटेशन मिल रहा है, उनकी लाइफ बहुत लॉन्ग होती है। जैसे कि एग्जाम्पल में देखें तो आर्कटिक विलो है, वो डेढ़ सौ से तीन सौ साल तक रहता है, ठीक है। They are protected from chillness by the presence of thick cuticle and epidermal hair. अब बात ये की जाए कि इतनी ठंड में ये रहते हैं, ये जो आपके एनिमल्स हो गए या प्लांट्स हो गए, दोनों ही इतनी ज़्यादा ठंडे मौसम में रह रहे हैं, इतने ठंडे क्लाइमेट में रह रहे हैं, और इतनी लंबी इनकी एज भी है, ठीक है, डेढ़ सौ से तीन सौ साल तक जिंदा भी रह रहे हैं, तो ऐसा कैसे कर पा रहे हैं ये? ये खुद को इतनी ज़्यादा सर्दी से बचाते हैं नेचुरली। कैसे? क्योंकि इनकी जो बॉडी है उस पर काफ़ी ज़्यादा हेयर्स मिलते हैं और साथ ही साथ में इनका जो क्यूटिकल है वो काफ़ी ज़्यादा थिक होता है, ठीक है। इसकी वजह से इनके अंदर जो है गर्मी बनी रहती है और इतनी ठंड में भी खुद को सर्वाइव कर पाते हैं। Mammals of the tundra region have large body size. अब बात करें अगर हम एनिमल्स की, तो वो कैसे रहते हैं, तो उनकी बॉडी साइज बहुत बड़ा होता है, उनकी पूंछ छोटी सी होती है और कान भी उनके छोटे होते हैं, जिससे कि जो बॉडी की हीट है वो ज़्यादा उसका लॉस नहीं होता है, वो ज़्यादा लूज नहीं होती है, जिसकी वजह से उनकी बॉडी अंदर से गर्म रहती है। Body is covered with fur for insulation, और साथ ही साथ में पूरी बॉडी पे बहुत ज़्यादा फर होते हैं, जिसकी वजह से वो ठंड में भी सर्वाइव कर पाते हैं। बात करें इंसेक्ट्स की, तो इंसेक्ट्स की जो लाइफ साइकिल है वो काफ़ी छोटी होती है, जो कि फेवरेबल पीरियड होता है ईयर का, उसी में कंप्लीट हो जाती है।
FOREST ECOSYSTEM, नेक्स्ट जो हमें बात करनी है वो बात करनी है फॉरेस्ट की, ठीक है। TUNDRA की तो हम बात कर चुके, अब अब बात करेंगे कि आखिर FOREST ECOSYSTEM कैसा है, कि फॉरेस्ट कितने तरीके के मिलते हैं, कौन सा कहाँ मिलता है, ये सब हम अब इसमें देखने वाले हैं। The forest ecosystem includes a complex assemblies of different kinds of biotic community. अगर हम FOREST ECOSYSTEM की बात करें तो क्या फॉरेस्ट का नाम सुनते ही कई सारे पेड़ और कई सारे जानवर दिमाग में नहीं आ रहे हैं? क्या आपके सामने एक ऐसी इमेज नहीं क्रिएट हो रही है जिसमें कई सारे जानवर हैं, कई सारे पेड़ हैं, अलग-अलग तरीके के पेड़ हैं, ठीक है। ऐसी ही इमेज क्रिएट होती है जब भी हम फॉरेस्ट का नाम लेते हैं, तो वही इमेज यहाँ पर हमें लानी भी है। क्या बोला गया है कि FOREST ECOSYSTEM में क्या है कि कई सारी तरीके की जो बायोटिक कम्युनिटीज़ है वो सब आकर इकट्ठी हो जाती हैं, तब एक FOREST ECOSYSTEM बनता है। उसमें अलग-अलग जानवर, अलग-अलग कीड़े मकोड़े और अलग-अलग पेड़ पौधे भी मिलते हैं। Optimum conditions such as temperature and ground moisture are responsible for the establishment of forest communities. अब ये फॉरेस्ट कैसे बनेगा, कितना रिच होगा कोई फॉरेस्ट, किसी भी फॉरेस्ट में कितनी ज़्यादा वैरायटी हमें मिलेगी, कितनी ज़्यादा वहाँ पर आपके ट्रीज मिलेंगे, कितने तरीके के मिलेंगे, इस ये सब डिपेंड करते हैं किस पर, कि वहाँ पर टेम्परेचर कैसा है, वहाँ पर मॉइस्चर कैसा है। जैसे कि हम पहले ये पढ़ चुके हैं कि TERRESTRIAL ECOSYSTEM में दो, दो फैक्टर हैं, वो ही सब कुछ डिसाइड कर देंगे। कौन से फैक्टर थे? वो फैक्टर थे मॉइस्चर और आपका टेम्परेचर। वही यहाँ पर भी बात की जा रही है कि फॉरेस्ट, कोई फॉरेस्ट कितना रिच होगा, वहाँ पर कितनी वैरायटी मिलेगी, वो डिपेंड करता है कि उस एरिया में टेम्परेचर कैसा है, मॉइस्चर कैसा है। अगर टेम्परेचर उनका ऐसा है कि जहाँ पर आपके सब कुछ सर्वाइव कर सकता है, हर तरीके के प्लांट ग्रो हो सकते हैं, तो वो ऑब्वियस सी बात है जब उन्हें ऐसा टेम्परेचर मिल रहा है जिस पर वो ग्रो कर सकते हैं तो वो ग्रो करेंगे ही करेंगे, तो वहाँ पर वैरायटी मिलेगी ही मिलेगी। अब सपोज करो वहाँ का टेम्परेचर ऐसा है कि वहाँ पर कोई सर्वाइव कर ही नहीं सकता, बहुत ज़्यादा गर्मी है, कोई भी जानवर कोई वहाँ पर रह ही नहीं पा रहा है, इतनी गर्मी है, सब मर जा रहे हैं। जब सब मर जा रहे हैं तो वहाँ पर वैरायटी मिलेगी? बिल्कुल नहीं मिलेगी, कोई सर्वाइव कर ही नहीं पा रहा है। अब टेम्परेचर ऐसा है कि उन्हें बहुत अच्छा लग रहा है, तो फिर क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा वहाँ पर वैरायटी हमें मिलेंगी। Same applies with the moisture too, ठीक है। मॉइस्चर जितना होगा अच्छे से मॉइस्चर होगा। अब बहुत मॉइस्चर है तब भी अच्छा नहीं है, बहुत कम मॉइस्चर है तब भी अच्छा नहीं है। अगर ऑप्टिमम मॉइस्चर है तो हमारे प्लांट्स ग्रो करेंगे, एनिमल्स भी सर्वाइव कर पाएंगे।
The nature of soil, climate and local topography determine the distribution of trees and their abundance in the forest vegetation. अब किस तरीके की मिट्टी मिल रही है, क्योंकि देखो फॉरेस्ट किस चीज़ से आपको जानने को मिलते हैं, वहाँ पर उसके आपके किस कितने तरीके के वहाँ पर प्लांट्स हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा प्लांट्स, बहुत ज़्यादा ट्रीज, इसी से फॉरेस्ट बनते हैं। अब ट्रीज हो या प्लांट्स हो, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ उनके लिए क्या है, मिट्टी चाहिए भाई। कहाँ पर ग्रो होंगे, हवा में तो नहीं लटक जाएंगे, उनको चाहिए मिट्टी, मिट्टी में तो ग्रो होंगे, चाहे वो ट्रीज हो चाहे वो प्लांट्स हो। उनको चाहिए पानी, उनको चाहिए धूप, राइट। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि डिटरमाइन करती हैं कि हाँ भैया फॉरेस्ट कैसा होगा। हम बात कर चुके हैं टेम्परेचर की, हम बात कर चुके हैं मॉइस्चर की, लेकिन क्या हमने मिट्टी की बात की? नहीं, मिट्टी को तो हम भूल गए, लेकिन मिट्टी की भी बात हमें करनी पड़ेगी कि किस तरीके की मिट्टी है। अगर बिल्कुल बंजर मिट्टी है, वहाँ पर कुछ ग्रो नहीं हो सकता उस मिट्टी में, तो वहाँ पर आप क्या फॉरेस्ट बना सकते हो? बिल्कुल नहीं बना सकते। मिट्टी भी ऐसी होनी चाहिए जहाँ पर प्लांट्स ग्रो कर सकें, राइट। देन क्लाइमेट कैसा है, उसके बाद में वहाँ की टोपोग्राफी कैसे, हिली एरिया है कि डेजर्ट है कि प्लेन एरिया है, ये सभी डिटरमाइन करता है कि वहाँ पर ट्री कैसे मिलेंगे, कितने ज़्यादा मिलेंगे, ठीक है, फॉरेस्ट में। अब बात करें फॉरेस्ट की, तो फॉरेस्ट हो सकता है कि एवरग्रीन हो, हो सकता है डेसिडियस हो। अब भाई एवरग्रीन क्या होता है, डेसिडियस क्या होता है, तो समझ लो क्या होता है। देखो एवरग्रीन नाम से ही पता चल रहा है कि हर मौसम में, हर टाइम, पूरी साल उस पर पत्तियां रहेंगी, ठीक है, वो हरा भरा रहेगा। वहीं पर दूसरी ओर अगर हम बात करें डेसिडियस की, तो डेसिडियस वो प्लांट्स और वो ट्रीज होते हैं जो कि एक सीजन पर आने पर अपने सारे पत्ते उसके झड़ जाते हैं, ठीक है, पत्ते सूखते हैं और वो झड़ जाते हैं और बिना पत्तों के वो ट्री ऐसे ही खड़ा रहता है। फिर क्या होता है, एक सीजन आता है और उसके बाद में उसमें फिर से पत्ते आ जाते हैं, तो वो होता है deciduous. They are distinguished on the basis of leaf into broad-leafed or needle-leafed CONIFEROUS forest in the case of temperate areas. अब टेम्परेट एरियाज जो हैं, ठीक है, टेम्परेट एरियाज कौन से होते हैं, जहाँ पर ठंडा मौसम होता है, ठीक है। अब जैसे हमने अगर ज्योग्राफी को फिर से दिमाग में लिया तो वहाँ पर क्या होता है, इक्वेटर होता है, उसके बाद में ट्रॉपिक्स आते हैं, उसके ऊपर टेम्परेट होता है, उसके ऊपर क्या होता है, पोलर एरिया होता है, ठीक है। इमेज बनाओ आंखें बंद करके, आपको सब याद आ जाएगा क्योंकि ज्योग्राफी तो पढ़ रखी है, राइट। तो जो टेम्परेट एरिया है वहाँ पर जो फॉरेस्ट मिलेंगे वो मिलेंगे कॉनिफेरस, ठीक है। अब कॉनिफेरस क्या होता है वो हम आगे की स्लाइड में भी पढ़ने ही वाले हैं, फिलहाल तो इतना याद रखना है कि कॉनिफेरस फॉरेस्ट मिलते हैं, ठीक है। अब ये कॉनिफेरस हो सकता है कि ब्रॉड लीफ्ड हो या फिर नीडल लीफ्ड हो, तो ये किस तरीके से इस मिलेंगे ये हम आगे देखेंगे कहाँ पर कौन से मिल रहे हैं, ठीक है।
अब FOREST ECOSYSTEM है मेनली वो कितने तरीके में हमने डिवाइड कर रखा है। अभी तो देखो, अभी आगे तो हम 16 तरीके के पढ़ने वाले हैं, लेकिन यहाँ पर मेनली जो आपके ब्रॉडली कहते हैं ना, वो कितने तरीके के हैं, तो वो मिलते हैं हमें 3 तरीके के, ठीक है। कौन कौन से होते हैं भाई? तो पहला होता है CONIFEROEUS FOREST, दूसरा टेम्परेट FOREST और तीसरा tropical forest. All these forest biomes are generally arranged on a gradient from north to south latitude और from high to lower altitude. अब ये किस तरीके के फॉरेस्ट हैं? ये जो फॉरेस्ट हैं ये हमें नॉर्थ से जब हम साउथ की तरफ चलते जाएंगे तो इस तरीके के फॉरेस्ट मिलते जाएंगे। सबसे ऊपर कॉनिफेरस मिलेंगे, फिर टेम्परेट FOREST मिलेंगे और उसके बाद में ट्रॉपिकल FOREST मिलेंगे। तो सबसे पहले बात करते हैं CONIFEROEUS FOREST की। CONIFEROEUS FOREST जिसको हम बोरियल FOREST भी बोलते हैं, कैसे होते हैं? तो आप इमेज में देख सकते हो कितने लंबे लंबे ट्रीज हैं, यही होते हैं आपके CONIFEROEUS FOREST। Cold regions with high rainfall, strong seasonal climates with long winters and short summers are characterized by boreal CONIFEROEUS FOREST. अब यहाँ से बात आती है कि भाई इसको याद कैसे करना है, तो देखो आपको क्या करना है, इमेज देखनी है, फिर समझ में आएगा कि कैसे मिलेंगे फॉरेस्ट, ठीक है, और पढ़ना है बस, वो तो पढ़ना ही पढ़ना है, ठीक है। तो CONIFEROEUS FOREST जैसे दिमाग लगाओ, CONIFEROEUS FOREST बोला गया है, ठंडों में मिलते हैं, ठंड कहाँ मिलती है? पहाड़ों पर मिलती है। तो क्या कहाँ? देखो कोल्ड रीजन्स, पहली चीज़ यहाँ से पकड़ो क्या कि ठंडे रीजन्स है, ऐसे एरिया जहाँ पर क्या है, ठंड है, ठीक। दूसरी चीज़ हैवी रेनफॉल, यहाँ पर क्या होता है, ठंड तो है ही है, साथ में बारिश भी बहुत होती है, ठीक है। उसके बाद में स्ट्रॉन्ग सीजनल क्लाइमेट्स, अब जो यहाँ के क्लाइमेट है, सीजन, यहाँ पर सीजन कैसा है कि ज़्यादा टाइम तक विंटर रहती है, कुछ समय के लिए समर होती है। इतना चीज़ हमें याद रखनी है, चार चीज़ें याद रखनी है। क्या रीजन कैसा है? ठंडा, ठीक, ठंड है वहाँ पर, बहुत ज़्यादा बारिश होती है, ठंड बहुत ज़्यादा दिनों तक पड़ती है और गर्मी कुछ समय के लिए होती है। तो ऐसे एरिया में हमें मिलते हैं CONIFEROEUS FOREST, ठीक। उसके बाद में this is characterized by evergreen plant species. दूसरी चीज़ याद क्या रखनी है, क्या यहाँ पर हमें deciduous FOREST मिलेंगे? बिल्कुल नहीं, यहाँ पर मिलेंगे हमें एवरग्रीन। अब इसमें कौन-कौन से मिलते हैं ये भी याद रखना है, जैसे कि स्प्रूस, पाइन, फिर, ठीक है, स्प्रूस, पाइन, फिर, तीन चीज़ें याद रखनी है। पहली चीज़ कि यहाँ पर क्या मिलेंगे, एवरग्रीन प्लांट्स मिलेंगे। कौन-कौन से मिलते हैं भाई? तो मिलते हैं स्प्रूस, पाइन और फिर। क्या एनिमल्स भी मिलते हैं? जी हाँ, यहाँ पर एनिमल्स भी मिलते हैं। कौन-कौन से? Lynx, wolf, bear, red fox, porcupine, squirrel, amphibian जैसे कि हाइला, राना, ठीक है। एक बार फिर से पढ़ लो।
कौन कौन से एनिमल्स मिलते हैं? Lynx, wolf, bear, red fox, porcupine, squirrel और एम्फीबियंस जैसे कि हाइला, राना। ठीक, याद होगा। उसके बाद बात करें तो boreal forest soils are characterized by thin podzols and are rather poor. अब क्वेश्चन आ सकता है कि जो बोरियल फॉरेस्ट हैं, जो CONIFEROEUS FOREST हैं, यहाँ की मिट्टी जो है बहुत ज़्यादा हाईली फर्टाइल है, तो क्या आंसर सही होगा? बिल्कुल नहीं, स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि यहाँ की मिट्टी जो होती है वो बेकार होती है। ठीक है, क्यों होती है? क्योंकि यहाँ पर जो रॉक्स हैं, रॉक्स ठंडे मौसम है, कोल्ड कोल्ड एरिया है ना, तो ठंडे मौसम में उसका क्या होगा, वेदरिंग बहुत धीरे धीरे होगी। जब वेदरिंग धीरे होगी, रॉक्स टूट ही नहीं रहे तो मिट्टी कहाँ से बनेगी। दूसरी चीज़ कि जो यहाँ की जो आपका ह्यूमस है वो नहीं हो पाता है, क्योंकि यहाँ पर जो पत्ते हैं वो कैसे, कॉनिफेरस के पत्ते कैसे होते हैं, कोन जैसे, मतलब कि उसकी नीडल जैसे पत्ते होते हैं, तो ज़्यादा पत्ते हैं नहीं नीडल जैसे, तो बहुत कम ह्यूमस निकलता है, फिर वो डिकम्पोज भी धीरे धीरे होते हैं, तो इससे क्या होता है कि ह्यूमस कम हो पाता है। ह्यूमस कम होगा तो मिट्टी फर्टाइल होगी ही नहीं। रीजन समझ में आ गया क्यों नहीं होती है? क्योंकि पहली बात जो आपकी वेदरिंग है वो धीरे धीरे होती है, दूसरी चीज़ यहाँ पर ह्यूमस कम होता है। ह्यूमस कम क्यों होता है? क्योंकि पत्ते बहुत छोटे छोटे से होते हैं, नीडल शेप्ड होते हैं, तो यहाँ से ह्यूमस कम आता है और ऊपर से उनका भी डिकम्पोजिशन धीरे धीरे होता है। These soils are acidic. अब यहाँ पर क्या है, दूसरा आपका स्टेटमेंट बन सकता है कि जो मिट्टी है, ठीक है, CONIFEROEUS FOREST की, वो आपकी बेसिक है, ठीक है, और हाईली मिनरल कंटेंट है इसमें, ठीक है, हाई मिनरल कंटेंट है। तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? बिल्कुल नहीं सही है, क्योंकि यहाँ की मिट्टी होती है आपकी एसिडिक और साथ ही साथ में मिनरल डेफिशिएंट, यहाँ पर मिनरल नहीं मिलते हैं। इस वहम में मत रहना कि भाई पहाड़ों पर मिल रही है तो बहुत ज़्यादा मिनरल्स मिलेंगे, पहाड़ों पर है लेकिन मिनरल्स नहीं है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि this is due to movement of large amount of water through the soil. मिट्टी से क्या होता है, बहुत ज़्यादा पानी बहता है, देखो पहाड़ों से ही सारी नदियाँ आ रही हैं, राइट, तो क्या है, बहुत ज़्यादा पानी यहाँ से बहता है मिट्टी से। इससे क्या हो रहा है, इवेपोरेशन हो नहीं रहा है सिग्निफिकेंट, तो इसेंशियल सॉल्युबल न्यूट्रिएंट जैसे कैल्शियम हो गया, नाइट्रोजन हो गया, पोटेशियम हो गया, वो क्या होता है मिट्टी से धुलते हुए चला जाता है, तो मिट्टी में वो जो आपका न्यूट्रिएंट है वो बचता ही नहीं है, वो पानी के साथ में बह जाता है, लीचिंग हो जाती है उसकी। This process leaves no alkaline oriented cations to encounter the organic acids. अब क्या होता है, यहाँ पर अल्कली बचती नहीं है और कूड़ा करकट भी बचता नहीं है, सब पानी के साथ बह जाता है, इसीलिए यहाँ की मिट्टी एसिडिक होती है और मिनरल डेफिशिएंट होती है।
अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट तरीके की फॉरेस्ट की, और वो है TEMPERATE DECIDUOUS FOREST। पीछे जो आपको इमेज दिख रही है वो इसी की है, लेकिन इस टाइम पर अब आप ये मत बोलना कि ये पीले पत्ते नहीं है, कि पत्ते झड़े हुए नहीं हैं, क्योंकि हमने जैसे कि पता ही है कि डेसिडियस फॉरेस्ट जो हैं वो एक टाइम पर उनमें पत्ते होते हैं, दूसरे सीजन में पत्ते झड़ जाते हैं। तो ये उस टाइम का पिक है जब इनके ऊपर पत्ते हैं, ठीक है। फिलहाल चलो पढ़ते हैं इसके बारे में। The temperate forests are characterized by a moderate climate and broad leaf deciduous trees which shed their leaves in fall, are wear over winter and grow new foliage in the spring. देखो टेम्परेट फॉरेस्ट जो हैं इनका क्लाइमेट कैसा होता है भाई, इनका क्लाइमेट होता है मॉडरेट, ठीक है, बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होता है, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं होता है, मॉडरेट होता है, ठीक। दूसरी चीज़ जैसे कि हमने पहले देखा कॉनिफेरस में कि जो उनके पत्ते थे वो नीडल शेप थे, ठीक है, और बहुत पतले पतले थे। ये इसके पत्ते कैसे होते हैं, ब्रॉड होते हैं, ठीक है, चौड़े चौड़े पत्ते होते हैं। कैरेक्टरिस्टिक इसकी क्या है, इसका फीचर भाई ये है कि जैसे ही सर्दी आती है सारे पत्ते झड़ जाते हैं और नई जब समर आने वाली होती है, स्प्रिंग आती है, तो नए पत्ते आ जाते हैं। ये इसका फीचर है, ठीक। प्रिसिपिटेशन भी, बारिश कैसी होती है यहाँ पर, तो पूरी साल बारिश यूनिफॉर्म होती है, धीरे धीरे थोड़ी थोड़ी होगी लेकिन पूरी साल होती है। सॉइल्स ऑफ टेम्परेट फॉरेस्ट जो होती हैं पोर्जोलिक होती है और फेयरली डीप होती है। अब जैसे कि हमने यहाँ पर देखा, सेंस लगाने की चीज़ है, रटने की चीज़ है ही नहीं। क्यों? देखो पिछले वाले में हमने देखा था कि वहाँ के पत्ते कम थे, ठीक है, पत्ते कम थे, जब वो नीचे गिर रहे थे तो उनका डिकम्पोजिशन भी धीरे धीरे हो रहा था, इसीलिए वो मिट्टी थी खराब, ठीक है, मिट्टी फर्टाइल नहीं थी। यहाँ पर अब हम जैसे कि पहली लाइन में हमने पढ़ लिया भाई कि बारिश हो रही है अच्छी खासी, हाँ, पूरी साल हो रही है, और दूसरी चीज़ कि ये अपने एक सीजन में सारे पत्ते इनके झड़ जाते हैं। जब पत्ते झड़ जाते हैं तो वही पत्ते जाते कहाँ हैं, आसमान में तो उड़ नहीं जाते, इवेपोरेट तो होते नहीं हैं, वो गिरते हैं ज़मीन पर, मिट्टी में गिरते हैं। फिर क्या होगा, यहाँ का मौसम भी इतना ठंडा नहीं है कि डिकम्पोजिशन ना हो, डिकम्पोज डिकम्पोजिशन भी होता है। जब डिकम्पोजिशन हो रहा है और आराम से पत्ते गिर रहे हैं तो क्या होगा, वो ह्यूमस बनेगा। अब जब इतना ज़्यादा ह्यूमस बन जाएगा तो ऑब्वियसली मिट्टी जो है वो फर्टाइल हो जाएगी। इसीलिए यहाँ की मिट्टी बहुत डीप होती है और फर्टाइल होती है। अब बात करते हैं TEMPERATE EVERGREEN FOREST की। अब नाम से जैसे कि पता चल रहा है, टेम्परेट मीन्स ऐसे एरिया में मिलेंगे जहाँ पर ज़्यादा ठंड भी नहीं है, ज़्यादा गर्मी भी नहीं है। फिर एवरग्रीन मीन्स कि पूरी साल इसमें पत्ते रहेंगे, हरे भरे रहेंगे। फॉरेस्ट तो फॉरेस्ट है ही। कैसे होते हैं भाई, तो होते हैं जैसे कि इमेज में हम देख सकते हैं, पीछे इसकी इमेज लगी हुई है, कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं। यही है हमारे TEMPERATE EVERGREEN FOREST। इसके बारे में कुछ और पढ़ लें तो हाँ पढ़ लेते हैं।
Parts of the world that have Mediterranean type of climate are characterized by warm, dry summers and cool, moist winters. फिर से ज्योग्राफी को दिमाग में ले आओ, ज्योग्राफी तो लानी पड़ेगी। तो ज्योग्राफी में हमने पढ़े हैं ना क्लाइमेट्स, अलग अलग तरीके के क्लाइमेट्स होते हैं, चाइना टाइप, ब्रिटिश टाइप। तो ऐसा ही एक क्लाइमेट हमने पढ़ा था मेडिटेरियन टाइप। उसका फीचर आपको याद है ना कि ठंडों में बारिश होती है, और किसी भी क्लाइमेट में ऐसा नहीं होता कि ठंड में बारिश हो रही है, लेकिन मेडिटेरियन में होता है। हम्म, तो वही वही जो मेडिटेरियन टाइप ऑफ क्लाइमेट है, तो जहाँ जहाँ मेडिटेरियन टाइप ऑफ क्लाइमेट मिलेगा वहीं वहीं ये TEMPERATE EVERGREEN FOREST भी मिलेंगे। ठीक है, तो दुनिया के ऐसे हिस्से जहाँ पर मेडिटेरियन टाइप ऑफ क्लाइमेट होता है वहाँ पर क्या होता है कि जो समर है, समर तो गर्म होती है भाई, और समर में बारिश भी नहीं होती। तो भाई बारिश नहीं होती है क्या पूरी साल? होती है। कब होती है? विंटर्स में होती है। ठंडी विंटर्स, विंटर्स में तो ठंड होती ही होती है, साथ में बारिश भी होती है। ठीक, अब यहाँ पर क्या होता है, these are commonly inhabited by low broad leaved evergreen trees. यहाँ पर ब्रॉड लीव्ड मतलब पत्ते कैसे होते हैं, चौड़े चौड़े होते हैं और एवरग्रीन है। ठीक है, वो ट्रीज यहाँ मिलते हैं। अब इसमें क्या होता है कि इसमें एक मेन फीचर है जो आपको याद रखना है कि यहाँ पर फायर जो है, आग फॉरेस्ट में लग जाती है, बहुत फ्रीक्वेंटली आग लग जाती है। ठीक है, fire is an important hazardous factor in this ecosystem and the adaptation of the plant enable them to regenerate quickly after being burned. अब यहाँ का मेन फीचर क्या है भैया, यहाँ पर कभी भी जंगलों में आग लग जाती है, लेकिन यहाँ के प्लांट ही बड़े ढीठ हैं। क्यों? क्योंकि जैसे ही आग लगती है ये जल जाते हैं, लेकिन उसके बाद में फिर से ये ग्रो कर जाते हैं, फिर से खुद को जो जला वाला होता है ना उनका जितना भी पार्ट जला है उसको फिर से रीजनरेट कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर आप बताओ कौन सी वर्ड ऐसी है जो खुद को अपने जो एशेस है उससे खुद को फिर से सरवाइव कर पाती थी। ऐसी होती भी है कि नहीं होती है? होती है तो कौन सी? I know कि आप सबको पता है, तो फिर बताओ वो कौन सी वर्ड है। अब फिर से बात करते हैं एक और टेम्परेट फॉरेस्ट की। ये कौन से फॉरेस्ट है? ये है आपके TEMPERATE RAIN FOREST। नाम से इसमें भी पता चल रहा है, देखो अपना नाम है ना, उसी में ये सब अपना काम बता देते हैं। टेम्परेट मीन्स कि ऐसे एरिया में मिलेंगे जहाँ पर ठंड भी नहीं है और गर्मी भी नहीं है, मीडियम रेंज है। ठीक है, फिर रेन, ऐसे फॉरेस्ट जहाँ पर बहुत ज़्यादा रेन होगी, वही पूरी साल रेन होती रहेगी, तो ऐसे फॉरेस्ट कौन से हैं? पहली बात तो इसकी पहले फ़ोटो देखो, बैकग्राउंड में कितनी ब्यूटीफुल फ़ोटो है, तो इतने ब्यूटीफुल ये फॉरेस्ट होते हैं। ठीक, देख लिया कितने अच्छे लग रहे हैं। अब इनके बारे में पढ़ लेते हैं। The temperate rainforest exhibit a marked seasonality with regard to temperature and rainfall. भैया टेम्परेचर को लेकर और रेनफॉल को लेकर ये बहुत अच्छी खासी सीजनैलिटी दिखाते हैं। कैसे? यहाँ पर रेनफॉल बहुत हाई होती है और कभी कभी क्या होता है कि फॉग फॉग भी बहुत हैवी होता है। मतलब हम लोगों ने देखा है ना, कोई ऐसे हम लोग जो है हॉरर मूवी देख लेते हैं तो किसमें उसमें होता है ना कि रात में बहुत अंधेरा सा एक जंगल होता है और उसमें बहुत ज़्यादा फॉग होता है, आगे का कुछ नहीं दिखता, वैसा ही ये फॉरेस्ट है, ठीक है। यहाँ पर क्या है कि बहुत बारिश होती है और साथ ही साथ में जो फॉग है वो बहुत ज़्यादा हैवी होता है, ठीक। It is the important source of water than rainfall itself. और जो फॉग है वो इसमें मेन सोर्स है पानी का। बारिश तो है ही भाई, बारिश हो रही है वो तो है ही है, उसके ज़्यादा पानी इसको कहाँ से मिल रहा है? फॉग से मिल रहा है इन फॉरेस्ट में, ठीक। The biotic diversity of temperate rain forest is high as compare to other temperate forest. जितने हमने अलग अलग तरीके के टेम्परेट फॉरेस्ट देखे, जैसे डेसिडियस देखा, फिर हमने देखा एवरग्रीन, अब हम देख रहे हैं रेन फॉरेस्ट, तो इन तीनों में सबसे ज़्यादा जो आपको वैरायटी मिलेगी, बायोडाइवर्सिटी मिलेगी, वो सबसे ज़्यादा मिलती है टेम्परेट रेन फॉरेस्ट में। However, the diversity of plant and animal is much low as compare to tropical. लेकिन भाई ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट तो भाई किंग है ही, उसकी उसकी तो कुछ कंपैरिजन है ही नहीं। यहाँ पर क्या है, टेम्परेट में जितने भी फॉरेस्ट हैं उनमें सबसे ज़्यादा इसको इसमें वैरायटी मिलेगी। लेकिन अगर बात ट्रॉपिकल की करें, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की, तो उससे तो इसका कोई कंपैरिजन नहीं है, उसमें तो सबसे ज़्यादा वैरायटी मिलती ही मिलती है। अब हमने टेम्परेट के तो सारे वेरिएशंस देख लिए कि भैया temperate evergreen, temperate deciduous, temperate rain forest. Temperate तो देख लिए, लेकिन क्या उतने ही थे? नहीं, उसमें हमने देखा था कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट भी थे, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट भी थे, कॉनिफेरस देख लिए हैं, टेम्परेट देख लिए हैं। अब देखेंगे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, ठीक है। ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट क्या, अभी ट्रॉपिकल की रेंज चलेगी, इसमें कई तरीके के फॉरेस्ट मिलेंगे। फिलहाल देखेंगे रेन फॉरेस्ट, ठीक है। नाम से पता चल रहा है ट्रॉपिकल मीन्स ऐसे एरिया में जहाँ पर भैया ट्रॉपिकल लैटिट्यूड आपने देखे हैं ना, इक्वेटर के आसपास का एरिया होता है वो ट्रॉपिकल होता है। तो यहाँ पर कैसा होगा भैया, बहुत गर्मी होगी, ठीक है। दूसरी चीज़ रेन है तो मतलब पूरी साल खूब झमाझम बारिश होती रहेगी, ऐसे फॉरेस्ट है ये। अब देख लेते हैं नाम से, सिर्फ नाम से ही थोड़ा ना काम चलेगा, और भी इसके फीचर्स होंगे, उसको अब यहाँ पर देखेंगे। क्या बोला गया है कि tropical rain forest occur near the equator. जैसे कि हम भैया ज्योग्राफी पढ़ चुके हैं, हमें मालूम है कि हमारे इक्वेटर के आसपास का एरिया ट्रॉपिकल एरिया कहलाता है, तो यही बोला गया है कि इक्वेटर के पास में ये फॉरेस्ट मिलेंगे। लेकिन ये फॉरेस्ट कैसे दिखते हैं, को बताने की जरूरत है, पीछे दिख तो रहे हैं, है ना। तो बैकग्राउंड में हमें दिख रहे हैं कितने ब्यूटीफुल से ये फॉरेस्ट है, हरे हरे, तो ये मतलब कितने अच्छे लग रहे हैं, बस इतना समझ लो, है ना। तो ये फॉरेस्ट है हमारे ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, इक्वेटर के पास मिल रहे हैं।
Next, tropical rain forest are among the most diverse and rich community on the earth. भैया अर्थ पर सबसे ज़्यादा अगर कहीं पर हमें वैरायटी मिल जाएगी, सबसे ज़्यादा कहीं पर बायोडाइवर्सिटी मिल जाएगी, तो वो मिलती है TROPICAL RAIN FOREST में। Okay, both temperature and humidity remain high and more और लेस यूनिफॉर्म। यहाँ पर टेम्परेचर भी ज़्यादा है, साथ ही साथ ह्यूमिडिटी भी ज़्यादा है। और ऐसा नहीं है कि भैया आज ज़्यादा है कल कम हो जाएगी, नहीं, पूरी साल यूनिफॉर्म रहती है। ठीक, एनुअल रेनफॉल, अब हमने ये तो बोल दिया भाई कि बहुत ज़्यादा बारिश होती है, लेकिन कितनी तो बारिश होती है हमारी 200 सेंटीमीटर से भी ज़्यादा, वो भी पूरी साल। ठीक है, उसके बाद में फ्लोरा, हमने जैसे कि देखा कि बहुत ज़्यादा वैरायटी मिलेगी तो फ्लोरा में भी बहुत ज़्यादा वैरायटी मिलती है। The extreme dense vegetation of the tropical rain forest remains vertically stratified with tall trees often covered with vines, creepers, lianas, epiphytic orchids, bromeliads. अब यहाँ पर एक चीज़ हमें ध्यान रखनी है, क्या यहाँ पर क्या मिलता है कि सबसे पहले लंबे लंबे ट्रीज मिलेंगे। अब लंबे ट्रीज इतने ज़्यादा लंबे हो गए हैं कि बेचारे उनके पड़ोसी जो थे वो इतने लंबे हो ही नहीं पा रहे हैं, क्योंकि लंबे वाला जो ऊपर था उसकी कैनोपी ने जगह घेर ली है, तो उसका पड़ोसी छोटा रह जाता है। अब वो पड़ोसी जो छोटा है वो पड़ोसी का पड़ोसी है वो उससे भी छोटा होगा। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर ट्रीज मिलते हैं। दूसरी चीज़, जितने भी ट्रीज हैं उनके ऊपर भैया अलग-अलग तरीके के बेल, अलग-अलग तरीके के घास, अलग-अलग तरीके की क्रीपर, अलग-अलग मतलब और भी पेड़ पौधे जो है ना वो उसके ऊपर ग्रो हो जाते हैं। ठीक, तो एपिफाइटिक्स हमें यहाँ पर मिलते हैं। जैसे अब देखो इमेज में देखो, ये जितने भी ट्री के ट्रंक दिख रहे हैं इनके ऊपर देखो और अलग-अलग तरीके की पूरी ग्रीनरी चढ़ी हुई है ना, तो ये क्या है, दूसरे जो ट्रीज हैं वो इसके ऊपर, दूसरे जो प्लांट्स हैं वो इसके ऊपर ग्रो हो रहे हैं। ठीक है, ये हमें देखने को मिलता है। उसके बाद the lowest layer is an under storey of tree, shrub, herbs. भैया जो ऐसा देखा ना कि लंबा फिर उससे छोटा उससे छोटा उससे छोटा इस तरह, तो सबसे छोटे पे क्या आ जाएंगे, फर्न्स मिल जाएंगे, पाम ट्रीज मिल जाएंगे, हर्ब्स, श्रब्स ये मिल जाएंगे। Soil of tropical rain forest are red latosols and they are very thick. अब यहाँ पर जब इतनी ज़्यादा रिच वैरायटी मिल रही है, इतनी हरियाली है, हरी भरी चीज़ें मिल रही हैं, तो जो मिट्टी है वो कैसी होती है, बहुत ज़्यादा थिक होती है। मतलब यहाँ पर क्या है, ह्यूमस ज़्यादा मिलता है। उसके बाद में लेकिन क्या ये मिट्टी फर्टाइल होती है, क्या यहाँ पर हम एग्रीकल्चर कर सकते हैं? आंसर is no. क्यों भैया नो? मैम आपने तो बोला था कि जहाँ पर ह्यूमस ज़्यादा है तो वहाँ पर क्या होगा, मिट्टी अच्छी होगी, लेकिन यहाँ पर ऐसा क्यों नहीं है? क्यों नहीं है बताते हैं क्यों नहीं है। देखो, लीचिंग यहाँ पर बहुत ज़्यादा होती है। ह्यूमस तो है लेकिन लीचिंग बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हमने यहाँ पर देखा ना टेम्परेचर के साथ साथ बारिश भी बहुत होती है। बारिश बहुत ज़्यादा होती है तो यहाँ पे जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं ना वो सारे बेचारे घुलकर बह जाते हैं, तो यहाँ पर न्यूट्रिएंट्स रुकते नहीं हैं मिट्टी में, ठीक है। इसकी वजह से मिट्टी क्या होती है, बेचारी खराब हो जाती है, फर्टाइल नहीं रहती है। एक और चीज़ यहाँ पर देख लो कि यहाँ पर जो प्लांट्स हैं वो नीचे, एक प्लांट के कैनोपी के नीचे दूसरा प्लांट ग्रो हो रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर सनलाइट जो है नीचे वाले प्लांट पर मिलेगी नहीं, तो बेचारा वो ज़्यादा ग्रो कर नहीं पाएगा, छोटा रह जाता है, ठीक। नेक्स्ट टाइप के हमारे जो फॉरेस्ट हैं वो हैं TROPICAL SEASONAL FOREST। जैसे कि ट्रॉपिकल मीन्स कैसे एरिया में मिलेंगे, जहाँ पर गर्मी ज़्यादा है, ठीक है, ट्रॉपिक्स के पास में, इक्वेटर के पास में मिलेंगे, और सीजनल हैं, ठीक है। अब सीजनल कैसे हैं भाई, देखते हैं, चलो कैसे हैं seasonals. TROPICAL SEASONAL FOREST also known as monsoon forest occur in regions where total annual rainfall is very high but segregated into pronounced wet and dry periods. तो ये कैसे फॉरेस्ट होते हैं? पहली बात तो ये जो फॉरेस्ट है इनको हम मॉनसूनल फॉरेस्ट भी बोलते हैं, क्योंकि ये मॉनसून में होते हैं, मतलब मॉनसून का इन पर काफ़ी असर होता है। तो ये ऐसे एरिया में मिलते हैं जहाँ पर भैया रेनफॉल बहुत ज़्यादा होती है, लेकिन कब होती है, कुछ पीरियड्स हैं उसी में होगी। जैसे कि मानसून आता है ना कि हमारा भैया जुलाई से स्टार्ट हो गया, फिर चला जाएगा, आ जाएगा, कब आएगा, जून जुलाई, ठीक है, मानसून का पीरियड चल रहा है तो मानसून आने वाला है, हम लोग सुनते हैं मानसून आने वाला है। और बाकी तो मानसून के बारे में डिटेल में ज्योग्राफी में पढ़ना ही है। ज्योग्राफी जिंदाबाद। इस चैप्टर को पढ़ने के लिए पहले मैं तो ये बोल रही हूँ कि आपको ज्योग्राफी पढ़ लेनी चाहिए, तब बहुत अच्छे समझ में आएगा। लेकिन नहीं पढ़ी फिर भी पढ़ लो, ये भी चैप्टर समझ में आ जाएगा, क्योंकि हम बैठे तो हैं यहाँ पर, राइट। तो भाई क्या है कि मानसून जो है, मानसून जहाँ पर आपका आ रहा है उस एरिया में ये फॉरेस्ट मिलेंगे, इतना समझ लो कि यहाँ पर क्या होगा, बारिश तो होगी लेकिन कुछ आपके सिलेक्टेड टाइम में होगी, वो होते हैं मॉनसूनल फॉरेस्ट, ठीक है। दिस काइंड ऑफ फॉरेस्ट। अभी फॉरेस्ट कहाँ मिलेंगे, जहाँ जहाँ मानसून, मानसून कहाँ मिलता है, साउथ ईस्ट एशिया में, सेंट्रल साउथ अमेरिका में, नदर्न ऑस्ट्रेलिया में, वेस्टर्न अफ्रीका में, और आपकी इंडिया है, ठीक है, वहाँ पर भी ये मिलेंगे। अब बात करते हैं सब ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की। पहले तो बैकग्राउंड देखो कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, और ये बैकग्राउंड किसका है भाई, सब ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का, राइट। तो ये जो आपको फॉरेस्ट दिख रहा है पीछे, यही है हमारे सब ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। देखने में तो ऐसे हैं, लेकिन इनके बारे में पढ़ना भी पड़ेगा, तो पढ़ लेते हैं कि भाई ये कैसे होते हैं। सबसे पहले चीज़ कि यहाँ पर एवरग्रीन होते हैं, ठीक है, पूरे साल पत्ते रहेंगे, और ब्रॉड लीफ्ड हैं, ठीक है, पत्ते कैसे होंगे, चौड़े चौड़े होंगे।
कहाँ मिलेंगे? ऐसे एरिया में जहाँ पर रेनफॉल आपकी ज़्यादा होती है, लेकिन टेम्परेचर डिफरेंस जो है विंटर और समर का वो कम रहता है, ठीक है। जैसे विंटर में जो ठंड अगर पड़ रही है तो समर में भी ज़्यादा नहीं होगा, ठीक है, ज़्यादा गर्मी नहीं होगी, तो ऐसे एरियाज में ये मिलते हैं। यहाँ पर एपिफाइट्स बहुत मिलते हैं। एपिफाइट्स क्या होता है? जो आपके पेड़ है ना, पेड़ के ऊपर जो आपकी बेल एक बेल जैसी होती है वो आपकी चढ़ी जा रही है, वो होता है आपका एपिफाइट्स। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा एपिफाइट्स भी मिलते हैं, ठीक है। एनिमल्स कौन कौन से मिलेंगे? तो अभी हमने पढ़ा था TROPICAL RAIN FOREST के बारे में, वैसे ही यहाँ पर भी एनिमल्स मिलेंगे। सो गाइज आई थिंक अब आपने बहुत पढ़ लिया है, पढ़ लिया है ना? I know आप बहुत ज़्यादा टायर्ड फील कर रहे हो, इतनी सारी चीज़ें जो भी पढ़ी हैं सब फैक्चुअल थी, सबको याद करना है भाई, समझ तो लिया लेकिन फिर भी याद करने की ज़रूरत तो पड़ेगी, राइट। तो इसीलिए आज इतना ही हम पढ़ते हैं, इसको अच्छे से पढ़ो, याद कर लो, ठीक है। फिर नेक्स्ट वीडियो में हम इंडियन फॉरेस्ट के टाइप्स, जो 16 तरीके के फॉरेस्ट है, उनको हम पढ़ेंगे, ठीक है। I know ये चैप्टर थोड़ा सा टिपिकल है, आपको थोड़ा सा इसमें ज़्यादा याद करना पड़ेगा, बट जब हम इसको अच्छे से पढ़ेंगे तो समझ में ज़रूर आएगा। एंड आई होप कि मैं आपको ये समझाने में थोड़ी सी अगर सक्सेसफुल हुई हूँ तो मैं तो खुश हूँ भाई कि अगर आपको मैंने ये चैप्टर समझा दिया, राइट। तो अब अगर आपको समझ में आया है, थोड़ा सा भी समझ में आया, इतना सा भी समझ में आया, तो आपको क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंडियन फॉरेस्ट टाइप के साथ में, ठीक है। Till then keep your knowledge treasure hunting on.